Hello everyone, welcome back to new video. Friends, आप लोग को बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि Student Credit Card के लिए bonafide Certificate kaise बनवाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में देखेंगे bonafide Certificate kaise बनवाना है और क्या-क्या लिखना होता है। बहुत सारे स्टूडेंट का एडमिशन के टाइम ओरिजिनल सर्टिफिकेट जमा ले लिया गया होगा और बहुत सारे का रिटर्न कर दिया गया होगा। तो मैं बताऊंगा दोनों सिचुएशन में bonafide Certificate kaise बनवाना है। मैं bonafide Certificate का तीन फॉर्मेट दिखाऊंगा, उसमें आप कोई भी एक फॉर्मेट अपने अनुसार ले जा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं, अगर एडमिशन के टाइम आपका ओरिजिनल सर्टिफिकेट जमा ले लिया गया है और कॉलेज में अभी तक आपका ओरिजिनल सर्टिफिकेट जमा है तो bonafide Certificate कैसा होना चाहिए। तो देखिए, जब भी आप Bihar Student Credit Card के लिए अप्लाई करेंगे तो वहाँ bonafide Certificate, fee structure और सारा ओरिजिनल document मांगा जाएगा। बट अगर ओरिजिनल document आपका जमा है तो bonafide Certificate प्रिंसिपल के द्वारा साइन किया रहेगा तो आपका काम हो जाएगा। उस document का जेरोक्स लेकर के जाएंगे तो आपका काम हो जाएगा। वैसे अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं कि Bihar Student Credit Card के लिए कैसे अप्लाई करना है तो उसके ऊपर एक वीडियो बना दिए हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जा कर के देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपके कॉलेज में रजिस्ट्रार होंगे, रजिस्ट्रार ऑफिस में जाना है, वहाँ पर बोलना है कि मुझे bonafide Certificate चाहिए। तो उसके बाद आपको किस तरह का चाहिए, तो देखिए अगर आपका ओरिजिनल सर्टिफिकेट जमा है तो इस तरह का bonafide Certificate होगा। उसमें क्या लिखा रहेगा, तो देखिए सबसे पहले लिखा हुआ है दिस इज सर्टिफाइड दैट, यहाँ स्टूडेंट का नाम होगा, उसके बाद आपके गार्जियन यानी कि मम्मी या फिर पापा का नाम दे सकते हैं, उसका कॉलेज का रोल नंबर जितना है रोल नंबर दे सकते हैं या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर भी दे सकते हैं। उसके बाद सेशन, सेशन में अगर आप बीटेक कर रहे हैं तो चार साल कब से कब तक है वो ड्यूरेशन लिख दीजिएगा। मान लीजिए आपका दो हज़ार बीस में एडमिशन हुआ था तो बीस से चौबीस तक लिख सकते हैं। कौन सा डिपार्टमेंट यानी कौन सा ब्रांच है आपका वो ब्रांच लिख दीजिएगा। उसके बाद नीचे देखिए कॉलेज के द्वारा डिक्लेयर किया गया है कि ये ये सारा document आपका जमा है कॉलेज में। तो देखिए इस तरह से लिखा रहेगा, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद सबसे पहले रजिस्ट्रार ऑफिस में मोहर लगवाना, उसके बाद प्रिंसिपल के पास जा करके साइन करवा करके डीआरसीसी ऑफिस में आप जमा दे सकते हैं। तो चलिए दूसरा फॉर्मेट देखते हैं, वो फॉर्मेट इसके लिए है जिनका ओरिजिनल document जमा नहीं है। तो देखिए ये फॉर्मेट वैसे स्टूडेंट के लिए जिनका ओरिजिनल document कॉलेज में जमा नहीं है। इसमें भी सेम लिखना है, पहले आपका नाम रहेगा, फिर आपका पेरेंट्स का नाम रहेगा, उसके बाद सेशन कब से कब तक है, उसके बाद नीचे में date of birth, father's name, mother's name, date of admission और आपका कोर्स कंप्लीट कब होगा, ये इस तरह का। तो देखिए कॉलेज के पास अपना बोनाफाइड फॉर्मेट होता है, किसी तरह से भी रह सकता है, बट उसमें कुछ कुछ चीज़ें कंपलसरी ये लिखा रहेगा। उसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर रहेगा, फादर्स नेम, मदर्स नेम और सेशन कब से कब तक है। उसके बाद एक और फॉर्मेट है, चलिए उस फॉर्मेट को देखते हैं। तो थर्ड फॉर्मेट देखिए bonafide Certificate का सिंपल फॉर्मेट है, इसमें नाम, फादर्स नेम, रजिस्ट्रेशन नंबर और सेशन कब से कब तक है, ये सिंपल चीज़ लिखा रहेगा। तो इससे भी आपका काम हो जाएगा। आपके कॉलेज में जो भी फॉर्मेट दिया जाएगा इसी तीनों में से कोई एक होगा, तो कोई भी आप लेकर के जाएंगे तो आपका काम हो जाएगा। बाकी अगर आप चाह रहे हैं कि fee structure कैसा बनता है तो उसके लिए Comment कीजिएगा, मैं अगले वीडियो में बताऊंगा fee structure कैसा होता है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप bonafide Certificate बनवा लीजिए और डीआरसीसी ऑफिस में जा कर के Student Credit Card के लिए अप्लाई कीजिए। Thank you.